नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS. मैं हूं आपके साथ रूपा सिंह। नर्मदापुरम के सोहागपुर में सरकारी मूंग तुलाई को लेकर हाईवे पर चक्का जाम करने के मामले में कांग्रेस के प्रदेश महासचिव और पूर्व जिला अध्यक्ष पुष्पराज पटेल पर एफ I R दर्ज की गई। पुष्पराज पटेल पर नर्मदापुरम पिपरिया स्टेट हाईवे जबरदस्ती बंद कर चक्का जाम करने का आरोप है। सोहागपुर थाने में समिति बैठक की शिकायत पर धारा तीन सौ इकतालीस के तहत केस दर्ज हुआ। कांग्रेस नेता पुष्पराज पटेल ने कहा कि एफ I R का मुझे कोई अफसोस नहीं है, मैंने किसानों के हित पर सड़क पर आया था। चक्का जाम करने का उद्देश्य पूरा हुआ, जिससे मुझे खुशी है। लाइन में खड़े किसानों की मूंग वेयरहाउस में रखवा दी, यही हम चाहते थे। नेता को एफ I R की कैसी चिंता। नर्मदापुरम पिपरिया स्टेट हाईवे पर शोभापुर के पास वेयरहाउस में सरकारी मूंग की खरीदी हो रही है। शुक्रवार शाम से करीब तीस किसान मूंग बेचने लाइन में खड़े थे। शनिवार सुबह से किसानों को अवकाश होने से सोमवार को तुलाई और खरीदी होने का कहा। किसान मांग कर रहे थे कि उनकी मूंग को आज ही तोला जाए या वेयरहाउस में खाली कर लिया जाए, ताकि किराए पर लाए गए ट्रैक्टर ट्रॉली को गांव ले जाया जा सके। किसानों के साथ कांग्रेस प्रदेश महासचिव पुष्पराज पटेल हाईवे पर बैठ चक्का जाम कर दिए। दोपहर एक से डेढ़ बजे तक चक्का जाम लगे रहा। नायब तहसीलदार और पुलिस के समझाने का प्रयास किया। किसान नेता व प्रदेश महासचिव पुष्पराज पटेल मांगों पर अड़े रहे। आखिर में किसानों की मूंग को वेयरहाउस के अंदर रखवाने पर सहमति बनी। तुलाई सोमवार को होगी, जिसके बाद किसानों ने चक्का जाम खत्म किया। थाना टी आई विक्रम रजक ने बताया, चक्का जाम से आधे घंटे स्टेट हाईवे बंद रहा, सैकड़ों वाहन फंसे रहे। पुष्पराज पटेल के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई। जिले के वरिष्ठ कांग्रेस नेता पुष्पराज पटेल पर पहले भी एफ I R हो चुकी है। डेढ़ दो साल पहले बिजली कंपनी की एक महिला अधिकारी को लेकर बयानबाजी देने पर उनके खिलाफ केस दर्ज हुआ था, जिसके बाद उन्हें जेल भी भेजा गया। पुष्पराज पटेल कांग्रेस के जिला अध्यक्ष हैं। इस बार भी दोबारा जिला अध्यक्ष की दौड़ में उनका नाम आगे चल रहा है।